हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सूजी का लड्डू जो हम बनाने जा रहे हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू ये बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए हम बनाना अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे सूजी। ये मैंने सूजी ले लिया, एक कटोरी से थोड़ा सा कम है। और चीनी भी मैंने उतना ही लिया है, एक छोटी कटोरी, वो भी थोड़ा कम है। सूजी के आधा आपको चीनी ले लेना है। ये पिसी हुई चीनी थी, ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट ले लिए हैं कटे हुए, और ये मैंने मलाई ले लिया है। मलाई डालने से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो ये सब आपको ले लेना है, सूजी, चीनी, मेवा और मलाई आपको ले लेना है। तो अब हम सबसे पहले कढ़ाई को रख देंगे गर्म होने के लिए। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगा तो हम इसमें थोड़ा सा घी डाल देते हैं। अगर आप घी डालना चाहें तो घी डाल सकते हैं, अगर आप किसी ऑयल में बनाना चाहते हैं तो ऑयल में भी बन जाएगा, लेकिन घी डालने से और भी अच्छा बनता है। तो इसमें ज़्यादा घी भी नहीं लगता है, बहुत ही आसान है ये laddu banana, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में भी, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है laddu. घी को गर्म हो जाने देते हैं। गर्म हो जाने के बाद हम सूजी को भूनेंगे इसमें। वैसे सूजी का laddu banana बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। आप कभी भी इसको बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, सबको भी पसंद आता है लड्डू। तो आप इसे कभी भी ट्राई कर सकते हैं बनाने के लिए, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और जल्दी बन भी जाता है। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है लड्डू, बड़े भी बहुत ही अच्छे से खाते हैं। तो अब ये घी गर्म हो चुका है, आप चाहें तो हाथ से आप ऊपर से हाथ लगाकर देख सकते हैं गर्म हो गया है। आपको गरम गरम लगेगा ऊपर से हाथ लगाने में। तो अब इसमें हम सूजी डाल देते हैं। अब सूजी डालने के बाद इसको हम अच्छे से चलाएंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और हमें धीमी आंच पे ही सूजी को भूनना है, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं भूनेंगे, नहीं तो पकड़ने लगेगा ये सूजी। तो आप इसे बराबर चलाते रहिएगा ताकि पकड़े ना नीचे से। अगर आप बराबर से नहीं चलाएंगे तो आपका भी पकड़ने लगेगा नीचे से, एकदम देखने में अच्छा नहीं लगेगा आपको। तो इसे आपको बराबर चलाते रहना है ताकि आपका जो सूजी है वो नीचे पकड़े ना और अच्छे से हो जाए एकदम बराबर से। नहीं तो अगर आप चलाएंगे नहीं तो आधा आपका हो जाएगा और आधा जलने लगेगा, तो इससे आपको अच्छा नहीं लगेगा देखने में और खाने में भी अच्छा इसका टेस्ट नहीं आएगा। तो आप इसको बराबर चलाते रहिएगा जब तक ये सुनहरा ब्राउन कलर का हो ना जाए, तब तक आपको इसको भूनना है। तो वैसे मीठा तो सबको पसंद होता है, आप अक्सर सब लोग लड्डू खाना चाहते हैं लेकिन सोचते हैं कैसे बनाएं। तो आप ये recipe ज़रूर देखिएगा और बनाइएगा ज़रूर इसको एक बार, तो बहुत ही अच्छा लगेगा आपको ये लड्डू और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा खाने में। तो आप ये recipe ज़रूर ट्राई करिएगा बनाने के लिए। अब इसमें हम मेवा भी डाल देंगे, मेवा डाल के हम इसे भी मिक्स कर लेंगे।
तो हम इसे चला लेते हैं। अब गैस के फ्लेम को हम धीमे कर देंगे, एकदम तेज़ आंच पे आपको नहीं पकाना है, तो एकदम धीमे ही आंच कर देना है आपको। अब इसमें हम पिसी हुई चीनी डाल देंगे। तो आपको इसमें पिसी हुई चीनी डालना है, बारीक एकदम पिसी हुई। मैंने पीस के रख लिया था पहले से ही। तो इसे आपको डाल लेना है, उसे भी मिक्स कर लेना है इसी में। तो आपको इस तरीके से लड्डू को बनाना है, बहुत ही नए तरीके का है, आप इसको ज़रूर बनाइएगा एक बार, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो चीनी डालने से हल्का थोड़ा गीला होने लगेगा। तो इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से, चीनी भी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो चीनी को मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा मलाई डाल देंगे। मलाई डालने से थोड़ा चिकनापन रहता है और खाने में भी इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो आप मलाई डाल के भी बना सकते हैं, नहीं डालना चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको हम चलाते रहेंगे बराबर से, अच्छे से मिक्स कर लेंगे मलाई को भी। तो ऐसे आपको मिक्स कर लेना है अच्छे से, बराबर से एकदम मिक्स हो जाए तभी हम इसको निकालेंगे। सूजी के लड्डू ऐसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। तो जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप ये लड्डू बनाकर ज़रूर खाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है ये लड्डू। और सूजी के लड्डू तो पसंद होते हैं, अक्सर सबको पसंद आता है। तो आप कभी भी इसको ट्राई कर सकते हैं और इस नए तरीके से बनाइएगा तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये recipe आप ज़रूर ट्राई करिएगा। वैसे सूजी के लड्डू बहुत ही अच्छे लगते हैं, एकदम दानेदार बन के जब तैयार हो जाते हैं तो देखने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं, खाने में भी बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो laddu banana बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी ban jata है, ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। आपका जब भी कुछ मन करे मीठा खाने का तो आप ये लड्डू बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ban jata है। तो ऐसे आपको चलाते रहना है। देखिए एकदम से मिक्स हो गया है अच्छे से। तो ये अब हो चुका है, अब इसे हम निकाल लेंगे। एक प्लेट या थाली या कुछ भी आप ले सकते हैं निकालने के लिए, उसमें आप इसको निकाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा देखिए गीला हो गया है, लड्डू बनने में आसानी रहेगा इससे। तो इसमें मैंने पानी नहीं डाला है, ना ही दूध डाला है। बहुत ही कम सामान में ban jata है, बहुत ही आसानी से ban jata है। जब भी आपका मन कहे तो ये लड्डू बनाकर खाइएगा, कुछ भी ज़्यादा कुछ नहीं लगता इसमें, बहुत ही आसानी से ban jata है, बहुत ही कम सामान लगता है इसमें बनाने के लिए। तो आप ऐसे लड्डू बनाकर कभी भी खा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ban जाएगा। अब हम इसे निकाल लेते हैं, गैस को हम बंद कर दिए हैं। इसको हम छोटी थाली में निकाल लेते हैं।
तो निकालने के बाद जब ये हल्का ठंडा हो जाए, हल्का हल्का गुनगुना रहे तभी आपको बनाना है। एकदम गर्म तो आप बना नहीं पाएंगे, थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं, उसके बाद बनाएंगे। ठंडा हो गया है, अब हम इसको बना लेंगे। पहले अपने हाथों में हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि बनाने में आसानी हो, चिपके ना हाथों में। तो ऐसे आपको थोड़ा सा तेल लगा लेना है, तेल लगाकर आप बनाइएगा इसको। तो ऐसे आपको लड्डू बना लेना है, एकदम दबा दबा कर बना लेना है ताकि जल्दी से बिखरे ना, लड्डू अच्छे से बन जाए। तो ये लड्डू बन गया है, देखिए कितने अच्छे से बन गया है। ऐसे आपको सारे लड्डू बना लेना है, बहुत ही आसानी से बन जाता है, बहुत ही अच्छा भी लगता है खाने में। तो ऐसे हम सारे लड्डू को बना लेंगे। दूसरा भी हम आपको बनाकर दिखाते हैं, ऐसे आपको बना लेना है। तो आप जैसे बना पाएँ लड्डू को, ऐसे आप अपने हाथों से बना लें। तो आप कभी भी ये लड्डू बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू लगता है खाने में, सूजी का बहुत ही अच्छे से बनता है। तो आप ये लड्डू बनाकर खाइएगा ज़रूर, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा ये लड्डू। ये लड्डू बनके रेडी है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में भी और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये लड्डू। तो अब हम आपको तोड़ के दिखा देते हैं, अंदर से भी बहुत ही अच्छा लग रहा है लड्डू। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, अंदर से भी बहुत ही अच्छे से लड्डू बन गया है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा ये लड्डू। आप बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।